सुप्रहर बच्चों, कैसे हो आप सभी? ईश्वर से आपके अच्छे स्वास्थ्य की मनोकामना करते हुए आज मैं पाठ वर्ण विचार को आगे बढ़ाती हूँ। अब ये तो हम सभी ने जान लिया, हमें पहले से ही पता है कि हिंदी वर्णमाला में कुल चौवालीस वर्ण होते हैं, ग्यारह स्वर और तैंतीस व्यंजन। आज हम स्वर के बारे में बातचीत करेंगे, आज स्वर के बारे में वार्तालाप करेंगे। हिंदी वर्णमाला में जैसा कि हमें पहले से ही पता है, अभी हमने बात भी करी कि कुल ग्यारह स्वर हैं। ये ग्यारह स्वर कौन से हैं? अ से लेकर के औ तक के जो वर्ण हैं उनको स्वरों की श्रेणी में रखा गया, यानी अ से लेके औ तक के वर्णों को हम स्वर की वर्णमाला कह सकते हैं। हाँ, मुझे मालूम है बचपन से, छुटपन से आप जब भी, भी पढ़ते आए हो, अ से लेकर के अह तक पढ़ते आए हो, बिल्कुल। लेकिन बेटा अब आप ये बात समझ लो, याद कर लो कि स्वर जो है अ से लेकर के औ तक होता है और अंग और अह अन्य ध्वनियों में आते हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अभी फ़िलहाल के लिए आप ये समझ लो, याद कर लो हमेशा के लिए कि स्वर की वर्णमाला अ से लेकर के औ तक होती है। एक और बात, हम बोलचाल की भाषा में कई बार जब बोलते हैं अ, आ, ई, ई बोलने के बजाय हम कहते हैं छोटा ई, बड़ा ई, उ, ऊ बोलने के बजाय हम बोलते हैं छोटा ऊ, बड़ा ऊ। तो हमें इस बात को ध्यान रखना है कि बोलचाल की भाषा में हम अगर छोटा ऊ, बड़ा ऊ बोलते हैं तो उनके लिए कौन से अलग-अलग चिन्ह हैं या हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, ये हमारे मस्तिष्क में स्पष्ट रहना चाहिए। ठीक है। अब स्वरों की, स्वरों, स्वर की वर्णमाला के बारे में बात करें तो हमने बात करा अ से लेकर के औ तक हमारी स्वर, स्वर की वर्णमाला है। अब ये जो स्वर की वर्णमाला है इसको भी हमने विभाजित किया दो अलग-अलग भागों में, बल्कि मैं कहूँ तीन भागों में। पहले मैं पहले भाग की बात करती हूँ। पहला भाग जो स्वर का हमने बोल, बताया वो कहा ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वरों को मूल स्वर भी कहते हैं, लेकिन अभी आपके लिए इतना ज़रूरी है कि आप ये जान लो कि स्वर की वर्णमाला में ह्रस्व स्वर की श्रेणी में जिन स्वरों को रखा गया वो कौन से स्वर हैं? अ, ई, उ, री। अ, ई कौन सा? छोटा ई। उ कौन सा? छोटा उ, जिसको हम कई बार बोलचाल की भाषा में छोटा ई बोलते हैं, छोटा उ बोलते हैं। तो अ, ई यानी छोटा ई, उ यानी छोटा उ और री, इनको रखा गया ह्रस्व स्वर की श्रेणी में। अब इनकी श्रेणियां ये अलग-अलग बनी क्यों? अलग-अलग बनी उच्चारण के माध्यम, उच्चारण के दृष्टि से अगर हम देखें तो इनमें जितना समय लगा, यानी अ, ई, उ, री, इनके उच्चारण में कम समय लगा, इनको ह्रस्व स्वर में रखा गया। अब ह्रस्व स्वरों की दृष्टि से बाकी स्वरों में दो गुना समय लगा, यानी ज़्यादा वक्त लगा। यानी जब हम इन स्वरों को उच्चारित करते हैं तो जो ह्रस्व स्वर हैं उनके उच्चारण में एक मात्रा का समय या बहुत कम समय लगता है, जैसे अ, ई, उ, री। अब बाकी, अब ये हो गए हमारे चार स्वर, यानी चार स्वर चार स्वर जो हैं वो हो गए हमारे ह्रस्व स्वर। बच गए कितने? बाकी के सात स्वर। ये जो बाकी के सात स्वर हैं इनको कहा गया दीर्घ स्वर। क्यों दीर्घ स्वर? दीर्घ मतलब बड़ा, लंबा। दीर्घ स्वर इसलिए कहा गया क्योंकि दीर्घ स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों के की तुलना में दो गुना समय लगता है, यानी ज़्यादा समय लगता है। ये कौन कौन से हैं? ये सात स्वर जिनको हमने दीर्घ स्वरों की श्रेणी में रखा, ये हैं आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। ठीक है, मैं फिर से दोहरा रही हूँ। आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। इनमें आप अभी जब मैंने आपके सामने बोला, आपने खुद भी महसूस किया होगा, आप खुद भी एक बार बोल करके देखना, इन स्वरों के उच्चारण में, दीर्घ स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वरों की तुलना में ज़्यादा समय लगता है। तो बेटा कुल हमारे स्वर हुए ग्यारह। इन ग्यारह स्वरों में उच्चारण के की दृष्टि से चार स्वरों को रखा गया ह्रस्व स्वर की श्रेणी में, जिनके उच्चारण में कम समय लगता है, अ, ई, उ, री। ये ई जिसको हम छोटा ई बोलते हैं, उ जिसको हम छोटा उ बोलते हैं कई बार बोलचाल की भाषा में। ठीक है, तो चार स्वर हुए अ, ई, उ, री, जिनके उच्चारण में कम समय लगा, इनको रखा गया ह्रस्व स्वर की श्रेणी में। बच गए हमारे कितने? ग्यारह स्वर। इन ग्यारह स्वरों को दीर्घ स्वर की श्रेणी में रखा गया क्योंकि इनके उच्चारण में ह्रस्व स्वरों की तुलना में ज़्यादा समय लगता है। ये कौन से स्वर हैं? आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। ठीक है, अब हम संस्कृत में एक शब्द, एक अक्षर हम हमेशा इस्तेमाल करते हैं, आपने देखा भी होगा, सुना भी है मंत्रों में, ओम। ये अकेला ये अकेली ध्वनि है बेटा, ओम, जिसमें, जिसको प्लुत स्वर की ध्वनि श्रेणी में रखा गया, क्योंकि इसके उच्चारण में दीर्घ स्वरों से भी ज़्यादा समय लगता है। यानी अगर हम कहें तो इसके उच्चारण में सबसे ज़्यादा समय लगता है। इसको हमने रखा प्लुत स्वर की ध्वनि, प्लुत स्वर के श्रेणी में। तो याद रखना बेटा, स्वरों स्वर हमारे हो गए ह्रस्व, दीर्घ और संस्कृत में एक ध्वनि हम हमेशा मंत्रों में के द्वारा उच्चारित करते हैं, ओम, जिसको प्लुत की श्रेणी में रखा गया क्योंकि इसके उच्चारण में सबसे ज़्यादा समय लगता है। तो आज हमने क्या सीखा? हमने सीखा कि हमारे स्वर हैं कुल ग्यारह। हाँ, हमने बचपन से, छुटपन से अंग अ से लेकर के अह तक पढ़ा, लेकिन अंग और अह स्वर की वर्णमाला में नहीं आते हैं। ये ये इनको हम अलग श्रेणी में रखते हैं। तो हमारे स्वर हो गए अ से लेके औ तक। उच्चारण की दृष्टि से स्वरों को विभाजित किया गया ह्रस्व स्वर, जिनके उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, अ, ई, उ, री। दीर्घ स्वर, जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वरों के कंपैरिजन में यानी तुलना में ज़्यादा समय लगता है, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। इसके अलावा बेटा संस्कृत में हम एक ध्वनि अपने कंठ से निकालते हैं, मंत्रों में आपने सुना भी है, ओम। ओम की ध्वनि में सबसे ज़्यादा समय लगता है, ओम के उच्चारण में सबसे ज़्यादा समय लगता है। इसको हमने रखा प्लुत की श्रेणी में। तो अब आप फटाफट अपनी पुस्तक निकालिए, जल्दी से अपनी पुस्तक निकालिए, स्वरों को एक बार दोहराइए। हम अपनी अगली कक्षा में, अगले वीडियो में व्यंजन के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए शुभ दिन, धन्यवाद।